नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करो और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूंगा और यहाँ पर जो आपकी क्वेरीज हैं उन सभी का आंसर भी इसमें कवर किया जाएगा। तो यहाँ पर फिंगर के लेंथ पूरे पाम के कंपेरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी और हड़बड़ी के किस्म के नेचर को दर्शाता है। इसके अंतर्गत इंस्टेंट डिसीजन लेना या अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं, कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना, ये सब आपके बेसिक नेचर में देखने को मिलेगा। यहाँ सारे फिंगर के कंपैरिजन में जब लिटिल फिंगर प्योरली इंडिपेंडेंट होता है तो ये व्यक्ति को इंडिपेंडेंट नेचर अप्रोच देता है, जिसके अंतर्गत आप सुन सबके लेंगे लेकिन अंततः करेंगे मन की। जितने दफ़ा ये फॉर्मेशन देखा गया है कि लिटिल फिंगर इंडिपेंडेंट स्टैंड कर रही है, हमेशा family life issue, adjustment issue, trust issue बहुत ज़्यादा आप जैसे जातकों के जीवन में होता है, क्योंकि आप अपने तरफ से उतना ज़्यादा फेथ या सिंपैथी या उतना ज़्यादा ट्रस्ट किसी पर कर ही नहीं पाते, क्योंकि उतना एक इंडिपेंडेंट नेचर आपने अपना बना करके रखा होता है, तो कोई भी व्यक्ति थोड़ा बहुत भी क्लोज आने में भी सोचता भी है। तो ये फैक्टर बहुत ज़्यादा देखने को तब मिलता है जब लिटिल फिंगर प्योरली स्टैंड कर रही हो, मीन्स इंडिपेंडेंट वर्क कर रही हो और फर्स्ट फिंगर की लेंथ ज़्यादा हो। फर्स्ट फिंगर आपके ईगो, एटीट्यूड, पर्सनैलिटी, नॉलेज, इन सारी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है और फर्स्ट फिंगर की लेंथ आपके हाथ में लॉन्ग है, इस कारण से आप एक प्रकार से रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकिंग वाले इंसान है। प्राउडी जो पीपल होते हैं उनके हाथ में फर्स्ट फिंगर की लेंथ स्ट्रॉन्ग होती है। तो यहाँ पर ये पूरा फॉर्मेशन आपके हाथ में है। आप जैसे जातकों को इंडिपेंडेंट वर्क करना चाहिए और जो आप टीचिंग लाइन में है ये भी आपके लिए फ्रूटफुल रहेगा। अब यहाँ पर सबसे बिगेस्ट आपका जो क्वेश्चन निकल के आता है कि मुझे वो सिंपैथी, वो लव, केयर, अटैचमेंट या प्रेम, दुलार, प्यार या घर परिवार का सहयोग, स्पाउस का सहयोग जीवन में कैसा फ्यूचर में रहने वाला, अभी तक ज़्यादा मज़े नहीं आए जीवन से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लियर कट इंडिकेशन है, बिल्कुल साफ सुथरा कि लाइफ लाइन के पैरेलल थर्टी फाइव के एज तक कोई भी simple as that line available नहीं है सपोर्ट में। और आप थर्टी फाइव के एज के बाद में देखेंगे तो यहाँ पर आपकी सपोर्टिव लाइन स्टार्ट हो जाएगी। ये आपके स्पाउस की ही रेखा है। आपका हाथ देख के एक सेकंड के अंदर समझ में आ गया था कि आपका जो मैरिड लाइफ है सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल, फ्रूटफुल और सबसे बेस्टेस्ट पीरियड रहने वाला है। रीज़न उसके पीछे सिंपल यही था कि आपकी जितनी भी fateline स्टार्ट हो रही है उन सबका झुकाव मून की तरफ से। यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिर ओवरलैप करती हुई रेखा भी मून की तरफ से झुक करके गई। इसके अलावा जितनी भी मरकरी लाइन है, मरकरी लाइन आपके fateline से अटैच नहीं है, वो भी चंद्र से ही निकलते हुए जा रहा है। तो ये भी व्यक्ति को एकाएक जी जीवन में समृद्धि, प्रसिद्धि देने के साथ साथ अच्छा खासा इंटेलिजेंसी, अर्निंग सोर्स को और ज़्यादा बढ़ा देना और हेल्थ को और ज़्यादा अच्छा कर देने जैसे योगों को रिप्रेजेंट करता है। और जितनी भी मून लक लाइन होती है बेसिकली जो fateline के रूप में कन्वर्ट हुई है, ये सब आपको जन्म स्थान से दूर ग्रोथ, सक्सेस अपॉर्चुनिटी और एक प्रकार से सक्सेस आफ्टर मैरिज को सबसे पहले ये रिप्रेजेंट करता है। तो ये इस प्रकार का लक है जो दर्शाता है कि जब तक शादी नहीं हुई तब तक जीवन में उदासीनता बनी ही रहती है किसी न किसी कारणवश। मैरिज होने के बाद लाइफ में सारा का सारा सेटिस्फेक्शन, हैप्पीनेस और पीसफुलनेस, ये तीनों चीज़ें एग्जिस्ट करने लगती है। और जब ये तीनों आती है तभी प्रेडिक्शन भी दिया जाता है कि यस आपका जो भाग्योदय है वो मैरिज के बाद होगा, क्योंकि अगर व्यक्ति अपने लाइफ में सेटिस्फाइड है, खुश है, तो चाहे पैसा कम हो या ज़्यादा, उससे ज़्यादा फर्क फिर, या रिसोर्सेज कम ज़्यादा हो उससे फिर फ़र्क इतना पड़ता नहीं है। तो यहाँ पर आपकी हथेली में जुपिटर भी बेहद स्ट्रांग है और जुपिटर जब स्ट्रांग होता है तो ये मैरिड लाइफ को बहुत स्ट्रांगली रिकमेंड करता है या शो करता है इस बात को कि आपकी मैरिड लाइफ बहुत ज़्यादा स्टेबल, फ्रूटफुल, बेनिफिशियल और कंफर्टेबल रहने वाला रहेगा, क्योंकि आपके जो स्पाउस रहेंगे वो आपके प्रति डेडिकेटेड, ऑनेस्ट रहेंगे। अगर इन सब के बावजूद भी अगर कुछ दिक्कत आएगा वो थोड़ा आपके तरफ से आने वाला है, क्योंकि इंडिपेंडेंट नेचर है तो ज़्यादा क्लोजनेस या ज़्यादा किसी का केयर करना भी आपको फिर पसंद नहीं आएगा बाद में। ये भी चीज़ अपने लाइफ में आप प्रैक्टिकल देखिएगा। साथ ही फर्स्ट फिंगर की लेंथ जब ज़्यादा होती है तो थोड़ी प्रायोरिटी ज़्यादा चाहिए होती है लाइफ में, तो ये आपको मैरिज में ज़रूर मिलेगा, लेकिन जहाँ झुकने की बारी है या एडजस्ट करने की बारी है वहाँ पर कहीं ना कहीं आप थोड़े पीछे देखने को मिल रहे हैं। इसीलिए आपको थोड़ा अपने आप को और फ्लेक्सिबल यहाँ पर करना रहेगा। Flexible in the in the sense कि ईजिली हर सिचुएशन के अकॉर्डिंगली अपने आप को ढाल लेना, हर प्रकार के लोगों से अपना जो वातावरण या जो एक बोलचाल है वो बनाए रखना, इन सारी छोटी छोटी आदतों से ही कम्युनिकेशन भी स्ट्रांग होने लगता है और एक प्रकार से जो रिलेशन है वो भी बहुत स्ट्रांग होने लगता है। इंटरनली अब बहुत ज़्यादा ही केयरिंग और लविंग नेचर के हैं, लेकिन अब वो जो भी आपको बेनिफिट मिलना है वो आपके भाग्य में आफ्टर मैरिज ही शो हो रहा है। मैरिज का भी योग अराउंड 35 और 36 के मिड में ही है, क्योंकि उस समय भी उस समय ही आपकी सपोर्टिव लाइन यहाँ पर जनरेट हुई है, इसीलिए उसके बाद ही जीवन में आपको सबसे ट्रिमेंडस सक्सेस या ग्रोथ मिलेगा। और जो फॉरेन कनेक्शन है उसके होने के चांसेस कोई इतने स्ट्रांग नहीं है, लेकिन फॉरेन ट्रैवलिंग मल्टीपल टाइम्स होने के योग हैं। ये क्लियर कट आपके पाम में विजिबल हो रहा है। यहाँ देखेंगे तो लिटिल फिंगर की जो लेंथ है थोड़ी सी शॉर्ट भी है, तो कई मरतबा बातें मन में ही दबी रह जाती है, खुल करके अपनी बात किसी के सामने व्यक्त नहीं कर पाते हैं, थोड़ा हिचकिचाहट या मन के अंदर बात को दबाने जैसी प्रवृत्तियां भी देखने को मिलती है। फर्स्ट फिंगर की लेंथ वैसे भी as a leader, adviser, guider, consultant, teacher बहुत अच्छा प्रोफेशनली ग्रोथ करवाती है। बहुत कम उम्र से ही जिम्मेदारियां सर के ऊपर आ जाती है, तो वो जो परिवार का जो सुख है वो देखने से वंचित रह जाते हैं। और वैसे भी फर्स्ट फिंगर की लेंथ जब बहुत ज़्यादा हो या बहुत कम हो तो फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग ऐसे जातकों को अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी होता ही है, क्योंकि जितना ज़्यादा एक्सपेक्ट करते हैं, जितना ज़्यादा डेडिकेशन होता है, उसके कंपैरिजन में बहुत कम फैमिली लाइफ से कुछ मिल पाता है।
यहाँ पर देखेंगे तो फिंगर के ऊपर आपकी सीधे खड़ी रेखा फ्रेंडली नेचर को रिप्रेजेंट कर रही है, तो आप अपने रिश्ते नाते भी अच्छे से मेंटेन करते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर फिंगर के जो नोट्स हैं वो यहाँ पर आपके डेवलप थोड़े से प्रॉपर नहीं है, जिसके कारण ये कंफ्यूजिंग माइंडसेट देता है, डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं। फेलेंजेस वो इंटरनल मास दोनों की स्थिति ठीक है, तो ये फिजिकली फिटनेस और स्टेमिना एनर्जी के लिए ठीक माना जाता है। थंब का साइज शॉर्ट है तो टू द पॉइंट बात करना सुनना ही ज़्यादा पसंद करते हैं। बेफिजूल के बातों में या बेकार की वार्तालाप का हिस्सा कभी भी आप जैसे जातक बनते नहीं हैं। झूठ बोलना या बेफिजूल की बातें सुनना, ख्याली पुलाव में रहना, ये सब आपके नेचर में नहीं है। स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर होने के साथ ही लॉजिकल पर्सनैलिटी भी देता है। और टू द पॉइंट बात करने का मतलब ये है कि सामना अलग किस इंटेंशन से आपके पास आ रहा है, अगर वो डायरेक्ट बता दे तो ये आपको ज़्यादा अच्छा लगने वाला रहेगा। यव का चिन्ह सिक्स्थ सेंस बहुत अच्छा ये देता है। कई मरतबा पूर्वानुमान आवाज़ एकदम सही बैठता है और सपनों के माध्यम से भी भविष्य देखने के दृश्य यहाँ पर बनते हैं। जहाँ पर थंब का जॉइंट पॉइंट है वहाँ पर आपका मांसल अच्छा है, तो इस कंडीशन में सेल्फ रिस्पेक्ट ज़्यादा देखने को मिलता है और यही रीज़न है कि किसी के सामने झुक जल्दी नहीं पाते हैं। पाम का जो साइज़ है वो आपके यहाँ पर स्क्वेरिश शेप में कन्वर्ट हो रहा है, लंबाई में थोड़ा ज़्यादा शो होने लग रहा है, जिसके कारण ये lots of dream desire ambition को रिप्रेजेंट करता है, परंतु मेहनत में कोई कमी नहीं है। और पीछे की तरफ आपकी फिंगर भी थोड़ी सी टिल्टेड हो रही है, झुक रही है, तो ये अंडरस्टैंडिंग कैपेसिटी भी अच्छी देता है। यहाँ पर देखा जाए तो जुपिटर के क्षेत्र आपका डेवलप बिल्कुल नॉर्मल है और यहाँ पर आपकी जो प्रोग्रेस लाइन है ये बहुत एम्बिशियस नेचर देता है, जिसके कारण हाई थिंकिंग अप्रोच डेफिनेटली यहाँ पर देखने को मिलता है। और यही रीज़न है कि कंटिन्यूस ये ग्रोथ को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि कंटिन्यूस एफर्ट्स आप अपने लाइफ में लगाते रहेंगे। तो ये इस प्रकार का जुपिटर फैमिली लाइफ वो बच्चों का सुख बहुत अच्छा देता है। सैटर्न की स्थिति बहुत शानदार है, आपका सैटर्न लाइन बहुत बेहतरीन यहाँ पर रिस्पॉन्ड कर रहा है, क्योंकि इतना स्ट्रेट जब स्केल के माफिक कोई रेखा खींची हुई हाथ में देखने को मिले तो बहुत अच्छा ये भाग्य को दर्शाता है। हालांकि ये भाग्य का असर जो है आपको ओल्ड एज में ज़्यादा मिलेगा, लेकिन आप बेफिक्र रहिए, आपका सबसे अच्छा जो लक जनरेट हो रहा है वो जस्ट अभी थर्टी फाइव और सिक्स के एज से हो रहा है, क्योंकि इसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड से आपका फेट लाइन तकरीबन फोर्टी एट के लमसम तक ठीक है और फिर उसका थोड़ा सा बीच में कमज़ोर हुआ, लेकिन वापस से अच्छा जनरेट हुआ, जो satisfactory life style, satisfactory earning और प्रॉपर गुड गुडविल को इंडिकेट भी करता है। क्योंकि अंत में क्या हो गया कि यहाँ पर भी शनि पर बायफोर का साइन हो गया, तो बायफोर का साइन लाइफ में सेटिस्फेक्शन देता ही है, उसकी जिम्मेदारी ही है। ये ये भाग्यशाली होने का चिन्ह है। पूर्व जन्मों के कर्मों, एक प्रकार से कर्मों से ये चीज़ें आती हैं। अभी तक आप देख सकते हैं कि आपकी फेट लाइन हाथ में है, लेकिन ये फेल करके चल रही है। तो ये जब फेल करके फेट लाइन चलती है तो अपना प्योरली रिस्पॉन्स नहीं दे पाती। इवन थर्टी फाइव के बाद आपका करियर में भी बहुत बड़ा उछाल आने वाला है, क्योंकि उसके बाद आपकी सूर्य रेखा जनरेट हो रही है और सूर्य रेखा व्यक्ति को रिकॉग्नाइज करने के साथ साथ एक पोजीशन अथॉरिटी पर पहुंचाती ही है। इसीलिए बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी आपके हाथ में लगेगा, जिसके कारण हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा हो सकती है या फिर आप बहुत बड़े कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी वर्क या अथॉरिटी पर आने वाले रहेंगे। तो ये नेम रिस्पेक्ट भी इवन बढ़ा देने वाला रहता है। सूर्य के ऊपर एक कमी मुझे दिख रहा है तो वो सिर्फ यही है कि बार बार यहाँ रेखा फेल करके चल रही है। सूर्य की रेखा जब ऐसी फेल करके चलती है तो ये मल्टीटास्किंग नेचर देता था, जिसके कारण एक समय पे एक से ज़्यादा काम करना या अपने आप को कई सारे कार्यों में लिप्त रखना, तो वो जो फोकस है उसमें बेसिकली फिर यहाँ पर ये कमी देने लगता है। हालांकि तब भी यहाँ से रेखा निकल के बुध और सूर्य के बीच में गई है, जो यशस्वी योग का निर्माण कर रही है, जिसके अंतर्गत ये प्रॉपर्टी होने के हंड्रेड परसेंट योगों को दर्शाता है जो खुद के दम पर अर्जित कर पाएंगे। और बीच की इन रेखाओं को विद्या रेखा कहते हैं। आप जैसे जातकों के पास जो नॉलेज होता है वो खुद के काम दो, कम दूसरों के काम ज़्यादा आता है। इसीलिए अगर एज अ कंसल्टेंट भी कोई भी अगर आप वर्क करते तो उससे भी लाभ आपको बहुत अच्छा लाइफ में मिलेगा। मरकरी की जहाँ तक स्थिति देखें तो मरकरी माउंट पर एक से अत्यधिक रे, रेखा, मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज, गुड इंटेलिजेंसी का कारक यहाँ पर माना जाता है। सिंपैथेटिक नेचर ये देता है डेफिनेटली। और यहाँ पर आपकी जो यूनियन लाइन है वो दो से तीन दफ़ा शो हो रही है, तो लाइफ में दो व उससे ज़्यादा बार अटैचमेंट रिलेशन बनने के चांसेस बनते हैं। हृदय रेखा के अंत में गोपुच की आकृति good sense of humour, flirty romantic nature को दर्शाता है। माता पिता के अच्छे सेवक होते हैं। और यहाँ पर अगर बात किया जाए हृदय रेखा के बारे में तो देखेंगे हृदय रेखा का फ्लुएंट फ्लो जुपिटर पे जा रहा है, तो चाह करके भी किसी को धोखा नहीं दे पाते, ना ही किसी के साथ गलत होते हुए देख सकते हैं। दिल के बड़े साफ होते हैं और जो बीच में रेखा जा रही है ये प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी को दर्शाता है। तो अंधी भक्ति नहीं होती है, हर चीज़ में लॉजिक ढूंढना या प्रैक्टिकलिटी रखना देखने को मिलता है। एक आदत और होती है, क्योंकि ये जुपिटर और सैटर्न का कंजक्शन को रिप्रेजेंट करता है, तो इस कंडीशन में नॉलेज जो रहता है वो क्विकली रिप्रेजेंट होता है। आप जैसे जातक उनमें से नहीं है जो किसी भी बात को ढूंढने या किसी भी चीज़ के पीछे लॉजिक ढूंढने के लिए पूरा का पूरा अपना टाइम बताएंगे। आप जैसे जातक वो लोग होते हैं जो इंस्टेंट रिएक्ट करते हैं, इंस्टेंट अपना बात रखते हैं, इंस्टेंट लॉजिक मतलब तथ्यों के साथ अपने बात को प्रूफ करने वाले रहते हैं। तो घुमा फिरा करके भी इस कंडीशन बात करने या सोचने विचारने का जो एक प्रकार के से मेंटेलिटी है वो नहीं देखने को मिलता है। तो यहाँ पर ये आपको बहुत quick decision taker, quick answer देने वाला व्यक्तित्व भी देने वाला रहेगा। यहाँ पर देखेंगे आप तो आपका जब हृदय रेखा से कोई शाखा मंगल की तरफ झुकता है तो ये एग्रेशन गंदा देता है, और इस एग्रेशन के चक्कर में कई मर्तबा जो एक्चुअल सिचुएशन है नहीं वो भी हम सोचने लगते हैं। एग्रेशन के कारण सबसे ट्रबल जो आता है वो मेंटल प्रेशर के रूप में आता है, जिसके कारण लोनलीनेस भी कई मर्तबा फील होता है। अभी तो ऐसा है कि भाग्य तो बहुत मजबूत हो रहा है आपका, तो आगे चल करके तो आपको ये सारी फीलिंग नहीं आएगी, लेकिन अपने एग्रेशन पे एक बहुत कंट्रोल रखना है, क्योंकि इसके कारण आपको फ्रस्ट्रेशन, इरिटेशन जैसी चीज़ें भी होंगी। यहाँ देखेंगे तो लाइफ में इंडिपेंडेंसी आपको तकरीबन 22 के लमसम से ही अच्छे से देखने को मिल रही है। फिर माइंड लाइन में यहाँ पर चेंजेस आते हुए देखने को मिल रहा है 35 से, तो 35 के एज से आप थोड़े से क्रिएटिव ज़्यादा हो जाएंगे, क्योंकि आपके माइंड लाइन का एंड जो है मल्टीपल बाय फोर के, के साथ अवेलेबल है। तो इस कंडीशन में व्यक्ति का दिमाग हर तरफ फिर कहीं ना कहीं रिसर्च सेक्टर में ज़्यादा जाने लगता है, तो हर बात के जड़ तक जाने की प्रवृत्ति इस कंडीशन में होती है। आपको ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग से अपने आप को दूर रखना है, अदरवाइज मेंटल प्रेशर या ट्रबल आपको बढ़ेगा। माइंड लाइन की स्थिति बिल्कुल सामान्य है। और यहाँ पर देखें लाइफ लाइन का फ्लो, तो लाइफ लाइन के फ्लो में ओवरलैप एक जगह पे हुआ है और ये उम्र हो जाएगा आपका तकरीबन 24 से 27 के मिड में। तो इस पीरियड में लाइफ में कंटिन्यूस चेंजेस और कंटिन्यूस रॉयल्टी व स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में चेंजेस शो हो रहा है, यानी और ज़्यादा बढ़ोतरी दिख रहा है। फिर यहाँ पर भी एक हल्का सा गैप है और फिर उसके बाद वापस से गैप नहीं है, इन द सेंस ओवरलैप ही हुआ है, वो भी तकरीबन 36 का ही एज डिनोट कर रहा है। तो ये जब ओवरलैप होती है लाइफ लाइन पे तो ये व्यक्ति के स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग लग्जरीज को बढ़ा देने वाला रहता है। मिडिल ऑफ द palm में आ रहा है लाइफ लाइन, तो career focus, self focus, self oriented nature भी होता है। इंटरनल मार्स, आउटर मार्स दोनों डेवलप ठीक है, तो फिजिकली फिट और मेंटली अलर्ट दोनों रहने के योग बनते हैं। आउटर मार्स व्यक्ति को मेंटली स्ट्रांग रखने के अंतर्गत जुनून, हौसला, पराक्रम और सहनशीलता देता है। तो किसी से भी मिलते हैं तो वो जुनून और हौसले के साथ मिलने का एक नेचर हो जाता है और कभी किसी परिस्थिति या माहौल से या व्यक्ति से डरते नहीं हैं। शुक्र अच्छा खासा डेवलप्ड है, जो लग्जरियस लाइफ का मेन कारक है। तो तमाम तरह की लग्जरीज, रॉयल्टी व गुड स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अपने लाइफ में मेंटेन कर पाएंगे। ज़्यादा आड़ी रेखाएं नहीं है, आड़ी रेखा कुछ है भी तो वो लाइफ लाइन्स पर थोड़ा निकट आ रही है, तो आपको अपने फैमिली लाइफ को इतना ज़्यादा सीरियस नहीं लेना चाहिए, फैमिली लाइफ मैटर्स को हल्के में लेना चाहिए, क्योंकि इससे क्या हो रहा है कि आप एक तो ओवर थिंकिंग भी करते हुए पाए जा रहे हैं और फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग बार बार इन्फ्लुएंस या मेंटल प्रेशर या अपने खुद के लाइफ को डिस्टर्ब कर रहे हैं, अपना पीस, अपना हैप्पीनेस को हार्म कर रहे हैं। तो इसीलिए उन सारे मैटर को हल्के में लेवें। और बर्थ प्लेस से दूर सेटल्ड होने के चांसेस मैरिज के बाद है ही, तो वैसे भी पीसफुलनेस तो बढ़ेगा ही। सीधी खड़ी रेखा अपॉर्चुनिटीज़ को बढ़ाती है लाइफ में। केतु का पोजीशन यहाँ पर सामान्य है, डिवाइडेशन होना अच्छा होता है क्योंकि ट्रैवलिंग को बढ़ाता है। यहाँ से निकली हुई भाग्य रेखा भी दर्शाती है कि आपको अपने पितरों के लिए कहीं ना कहीं दान पुण्य धर्म कर्म का काम जो है काम करना चाहिए ताकि आपका फेट राइज हो सके। चंद्र के ऊपर जब ऐसी आड़ी रेखा होती है तो ये मेंटल पीसनेस को हार्म कर ही देती है, क्योंकि चंद्र मन का कारक है और जब ऐसी आड़ी रेखा हो तो मन बहुत जल्दी विचलित, भयभीत या भटकने वाला देखने को मिलता है। इस कंडीशन में शिव जी की आराधना आपको करनी रहेगी, उसी का रेमेडी आपको whatsapp पर भी सजेस्ट किया जाएगा, जिससे आपको इंटरनल पीसफुलनेस, हैप्पीनेस मिल सके। moneytriangle फुली ओपन है, पैसा रुकेगा नहीं, जीवन में आएगा ठीक। जब भी धन आए कहीं ना कहीं इन्वेस्ट कर दे तो वो पैसा रुकेगा भी, बचेगा भी और फिर बढ़ेगा भी। लेफ्ट palm में देखेंगे fateline के बारे में, तो fateline यहाँ पर कुल मिलाकर के सैटर्न से होते हुए जुपिटर पे पहुंच गया। तो जुपिटर यहाँ पर आपको पावर पोजीशन देने वाला रहता है, तो सैटर्न आपको सेटिस्फेक्शन देता है। इट मीन्स आप टॉप लेवल मैनेजमेंट तक डेफिनेटली अपने करियर में पहुँच पाएंगे। और आपके पास जो भी नॉलेज रहेगा बहुत डीप रहेगा, क्योंकि माइंड लाइन बहुत स्ट्रॉन्ग है आपके पाम में, और ये माइंड लाइन व्यक्ति को कभी हार मानने नहीं देता। आपके इनर वर्ल्ड में क्या चल रहा है एक प्रतिशत व्यक्ति को नहीं पता चलेगा, क्योंकि माइंड लाइन जब मजबूत होता है तो व्यक्ति अपने आप को स्ट्रॉन्ग ही ओवरऑल लाइफ रिप्रेजेंट करने में लगे रहते हैं। तो ये थी सबसे महत्वपूर्ण बातें आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।